Hello dear student, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel I smart solution पर। तो आज की इस वीडियो में हम आपके लिए क्लास 10th की पार्ट 8 वीडियो लेकर आए। चैप्टर का नाम क्या है? Reflection of light. Light का दूसरा पार्ट है। मिरर ऑलरेडी हम आपके साथ फिनिश कर चुके हैं। ये लेंस का पार्ट 8 वीडियो चल रही है। इस पार्ट में हम आपके साथ पावर की पूरी डिटेल डिस्कस करने वाले हैं, बेसिक डिटेल भी और उसकी जहां जो जितनी भी सब कहते हैं लास्ट डिटेल है, दोनों कॉन्केव और कॉन्वेक्स लेंस के लिए, दोनों के लिए। मींस यहाँ पर हम कॉम्बिनेशन ऑफ पावर का भी यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं कि एक थिक लेंस के लिए और थिन लेंस के लिए पावर पे क्या इफेक्ट पड़ता है, डायोप्टर क्या होता है, डायोप्टर का मीनिंग, उसकी डेफिनेशन, पावर की दोनों ही फॉर्मूले और दोनों ही डेफिनेशन यहाँ पे आपके साथ डिस्कस करेंगे। होप सो पावर की सभी डिटेल्स आपको बहुत ज्यादा पसंद आए। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। अगर अभी तक आपने बेल आइकन को प्रेस नहीं किया तो बेल आइकन को प्रेस जरूर कर दें, जिससे कि आने वाले सभी चैप्टर्स के लेटेस्ट पार्ट आपके पास टाइम टू टाइम पहुंच सके। Thanks. सो ये डिस्कस करते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया, इस वीडियो में हम पूरा टोटल कॉन्सेप्ट डिस्कस करने वाले हैं पावर का। पावर है क्या, इसका कॉम्बिनेशन क्या होता है, डायोप्टर क्या होता है, इसके रिलेटेड छोटे छोटे टर्म्स जैसे कि थिक लेंस होगा तो पावर ज्यादा होगी या कम होगी, तो हमारे पास थिन लेंस की पावर पे क्या इफेक्ट पड़ता है। सो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे पावर की डेफिनेशन के बारे में, पावर होती क्या है, क्योंकि कभी एग्जाम में आपसे पूछ ली जाए तो आप उन्हें एक्सप्लेन कर सकें। क्या होता है power? The power is the measure of degree of convergence और डाइवर्जेंस। जो भी हमारे पास कॉनकेव होगा या कॉन्वेक्स होगा वो देखेंगे। Divergence of light ray falling on it, falling on it means ये क्या होगा, ये एक मेजरमेंट होती है डिग्री की। पावर क्या होता है? मेजरमेंट होती है डिग्री की, किसकी, या तो कन्वर्जेंस है या डाइवर्जेंस लाइट रेज है, और जो उन पर गिर रही है। मेरे पास लेंस है, लेंस पे कोई भी लाइट रे आ रही है, कन्वर्ज हो रही है, डाइवर्ज हो रही है, उनकी डिग्री को मेजर कौन करता है? पावर करता है। या दूसरी अगर आपको डेफिनेशन देखनी है तो ऐसे भी दे सकते हैं मैथमेटिकली। इसकी जो हमने फॉर्मूले से क्रिएट की है, the power is the reciprocal of its focal length in meter, या फोकल लेंथ बोल सकते हैं। पावर क्या होती है? रेसिप्रोकल होता है किसका? फोकल लेंथ का। ये कॉन्सेप्ट हमने फॉर्मूले वाली वीडियो में पढ़ा था। अगर आपने इसी चैप्टर की पार्ट 7 वीडियो नहीं देखी तो देखिए, उसमें मैंने सारी साइन कन्वेंशन, सारे फॉर्मूले आपके साथ डिस्कस किए हुए हैं, आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल भी है। तो पावर का फॉर्मूला क्या होता है? 1/f। कब होता है? जब ये मीटर में होगा, ये चीज़ ध्यान रखना। अगर सेंटीमीटर में होगा तो फॉर्मूला हो जाएगा 100/f। Clear? Where कौन सी चीज़ क्या है, एफ क्या है, फोकल लेंथ है। एफ क्या है? फोकल लेंथ, जो कि मीटर या सेंटीमीटर दोनों में भी हो सकती है, सेंटीमीटर और मीटर। पी क्या है? पावर ऑफ लेंस है। पावर ऑफ लेंस क्या है? कॉनकेव की हो चाहे कॉन्वेक्स की। यूनिट क्या होती है? diopter.
क्या यूनिट होती है पावर की? डायोप्टर। अब डायोप्टर होता क्या है, दोनों फॉर्मूले के लिए ध्यान रखना, फोकल लेंथ का रेसिप्रोकल पावर को बोलते हैं। अब डायोप्टर क्या है, डायोप्टर का कॉन्सेप्ट भी मैं आपको बता देता हूँ। एग्जाम में क्या पूछा जाता है, what is 1 diopter, एक डायोप्टर बोलते किसे? One diopter is the power of a lens, ये पावर होती है उस लेंस की whose focal length is 1 metre। जिसकी फोकल लेंथ क्या होती है, 1 मीटर होती है, उसकी पावर क्या बोलते हैं, 1 diopter बोलते हैं। 1 diopter क्लियर। एक छोटा सा कॉन्सेप्ट जो मैं ऑलरेडी साइन कन्वेंशन वाले कॉन्सेप्ट में डिस्कस कर चुका था, कॉन्वेक्स के लिए हमेशा पावर पॉजिटिव देखेंगे हम और कॉनकेव के लिए नेगेटिव देखेंगे। इसके यूजेज में मैं आपको एक कॉन्सेप्ट और क्लियर करूंगा। आपने देखा होगा किसी भी आपके क्लासमेट या किसी भी स्पेक्स लगे होंगे, स्पेक्टल्स जिसे बोलते हैं, वो बोलते तेरी पावर क्या है, +5 है, सॉरी +2 है, -2 है, माइनस में है और 0.5 है, मतलब पॉजिटिव और नेगेटिव साइन के साथ बोलते हैं। और कभी भी देखेंगे, कभी भी स्पेक्टल्स बनवाते हैं हम अपने स्पेक्स के लिए, तो देखेंगे उनकी वो लेते हैं, यूनिट लेते हैं, +D लेते हैं, +D या -D, +0.5 D या माइनस में 0.5 D। क्यों D in the sense dioptre होता है पावर चेक करने के लिए। होप सो पावर का बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा है आपको। एक और इससे रिलेटेड थोड़ा सा पॉइंट और डिस्कस कर लेते हैं, इसका कॉम्बिनेशन और थिक और थिन लेंसेज के लिए पावर कैसी होती है। सो ये कुछ और बात करते हैं थोड़े से थिक और थिन लेंस के ऊपर। जैसे कि मैंने एक एग्जांपल ले लिया, ये मेरे पास एक थोड़ा सा थिक लेंस है, एक एग्जांपल और ले लेते हैं, ये हमारे पास थिन लेंस है। थिक लेंस पर और थिन लेंस में फर्क क्या होता है, ये थोड़ा सा थिक लेंस है, ये हमारे पास कॉन्वेक्स है और ये हमारे पास थिक है, थिन है सॉरी, ये हमारे पास कॉन्वेक्स है, ये भी। अब थिक में होता क्या है, a thick lens has short focal length. Focal length कैसी होती है, शॉर्ट होती है, but high power. High power means क्या होता है, आपने देखा होगा आपके क्लासमेट के कजन्स के जो स्पेक्टल्स होते हैं, गूगल्स होते हैं, उनके अगर ग्लासेस थोड़े से मोटे हैं, थिक हैं, क्यों है? क्योंकि उनकी पावर ज़्यादा हो चुकी होती है, उनकी फोकल लेंथ शॉर्ट होती है। फोकल लेंथ और पावर में रेसिप्रोकल क्यों, फोकल लेंथ कम है तो पावर ज़्यादा है, क्यों है? ये एक दूसरे के रेसिप्रोकल होते हैं, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं। पावर डबल है तो फोकल लेंथ हाफ होगी, फोकल लेंथ जितनी ज़्यादा होगी पावर उतनी कम होती चली जाएगी, पावर जितनी ज़्यादा होती चली जाएगी उतना लेंस पतला होता चला जाएगा, सॉरी पावर जितनी कम होती चली जाएगी उतना लेंस पतला थिन होता चला जाएगा। पहला कॉन्सेप्ट थिक के लिए, बात करते हैं थिन की। A thin lens Has large focal length, large focal length. Focal length कैसी होती है इसकी? Large focal length, focal length बहुत ज़्यादा लार्ज होती है, बट लेस पावर। पावर कैसी होती है? लेस, क्योंकि रेसिप्रोकल होता है। अभी मैंने आपको समझाया दोनों ही कॉन्सेप्ट, कॉन्केव सॉरी कॉन्वेक्स के थिक और थिन का कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हुआ। ज़्यादा हार्ड बट ज़्यादा बड़ा कॉन्सेप्ट नहीं है। अगर आपको समझ में आया तो नेक्स्ट पॉइंट पर बात करते हैं। अगर फिर भी कोई डाउट है तो आप वीडियो को पॉज कर कर बैक कर कर अच्छे से देख सकते हैं क्या क्या कॉन्सेप्ट है, थिक में क्या होता है, पावर हाई होती है क्यों होती है, रेसिप्रोकल होता है, रीजन भी मिल गया। अब हम देखते हैं थोड़ा सा लेंसेज का कॉम्बिनेशन। वीडियो को मैंने जल्दी जल्दी कंप्लीट करने की कोशिश की है ताकि ज़्यादा लेंथी ना हो, आप अच्छे से नोट भी कर सकते हैं कॉन्सेप्ट को। अपने डाउट को कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें, जिससे कि हम अपनी अपकमिंग वीडियोस में आपके डाउट को अच्छे से क्लियर कर सकें। तो कॉम्बिनेशन देखते हैं किसका, पावर का। कॉम्बिनेशन ऑफ पावर के सबसे पहले हम यहाँ पर थोड़े से फॉर्मूले पढ़ेंगे क्योंकि ये थोड़े से यूजफुल होने वाले हैं। P equal में P1 plus P2, P3 भी कर सकते हैं, डॉट डॉट कितने भी हो ऐड कर सकते हैं। अगर फोकल लेंथ को ऐड करने की बात करी जाए तो वो भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन फोकल लेंथ को आपके लिए बहुत अच्छा होगा कि आप उसे मीटर में कन्वर्ट करके ऐड करें, सेंटीमीटर में करेंगे थोड़ा सा कंफ्यूजन होगा। तो ये क्वेश्चन कब यूज़ होता है, कभी ये तो नॉर्मली यूज़ हो जाएगा, लेकिन फोकल लेंथ वाला कॉन्सेप्ट कब आता है, जब थोड़ा सा बड़ा न्यूमेरिकल आता है तब आपको इसके यूज़ होने के आने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। इसका यूज़ मैं आपको एक बार करके दिखा देता हूँ क्योंकि एग्जाम में इसके काफ़ी बार क्वेश्चन पूछे गए। ये कैसा लेंस है, कॉन्वेक्स लेंस है। इसकी पावर कैसी होती है, पॉजिटिव होती है। तो इसकी पावर हमारे पास ले लेते हैं 4D power है इसकी कॉन्वेक्स की। एक और ले लेते हैं, ये मेरे पास कैसा है, कॉन्केव है, कॉन्केव लेंस। इसकी पावर कैसी है, माइनस का 2D, क्योंकि नेगेटिव होती है आपको पता है। इसका कंबाइन करें तो मेरे पास डायग्राम कुछ ऐसा बनेगा। कंबाइन करने के बाद मेरे पास डायग्राम ऐसा बना। ये मेरे पास क्या है, कॉम्बिनेशन है, कॉम्बिनेशन ऑफ लेंसेज, लेंस का मेरे पास कॉम्बिनेशन है। ये कितना आने वाला है, नॉर्मल हमारे पास P का फॉर्मूला क्या होता है, P equal में P1 plus P2, 3 हो तो 3 भी लिख सकते हैं। P1 कितना है मेरे पास, प्लस 4D और ये माइनस का 2D, sign of bigger number. तो कॉम्बिनेशन की पावर क्या आएगी, प्लस 2D। ये क्वेश्चन करना आया, ये क्वेश्चन 1 और 2 मार्क्स में काफी बार रिपीट होता है कॉम्बिनेशन का। होप सो वीडियो आपको पसंद आई हो, सारे कॉन्सेप्ट आपको बहुत अच्छे से पसंद आएंगे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, जिससे कि आने वाले सभी चैप्टर्स के लेटेस्ट नोट्स आपके पास टाइम टू टाइम पहुंच सके। Thanks.